हेलो एवरीवन, आज का क्वेश्चन है alauddin khilji ki bazar niti ka parikshan karen. अलाउद्दीन का सुधार था बाजार एवं मूल्य पर नियंत्रण स्थापित करना। संभवतः सैनिकों को उचित कीमत पर वस्तुएं उपलब्ध कराने के लिए ही सुल्तान ने यह व्यवस्था की थी। मूल्य नियंत्रण का उद्देश्य जनता को भी राहत पहुंचाना था। प्रो के एस लाल और मॉरलैंड का विचार है कि यह व्यवस्था सिर्फ दिल्ली में ही लागू की गई थी, परंतु कुछ अन्य विद्वानों की धारणा है कि इसे पूरे साम्राज्य में लागू किया गया था। बाजार की देखभाल का कार्य दीवान ए रियासत को सौंपा गया। यह विभाग सुल्तान के विश्वासपात्र याकूब के अधीन था। उसने सभी वस्तुओं के लिए अलग अलग बाजारों की व्यवस्था की। उसके अधीन शाहना, बाजार का अधीक्षक और बरीद गुप्तचर अधिकारी को नियुक्ति की गई। इन अधिकारियों का कार्य बाजार में वस्तुओं के मूल्यों की बटखरों की जांच करना था। सभी व्यापारियों को सहान ए मंडी में अपने को पंजीकृत करवाना पड़ता था। सिर्फ पंजीकृत व्यापारी ही व्यापार कर सकते थे। अलाउद्दीन ने विभिन्न वस्तुओं के लिए विभिन्न प्रकार के बाजार संगठित किए और उनके लिए आवश्यक अधिनियम बनाए। ये बाजार थे मंडी, गल्ला बाजार, सरा ए अदल घोड़ों, दासों और मवेशियों का बाजार तथा इन वस्तुओं के लिए सामान्य बाजार। मंडी अलाउद्दीन द्वारा स्थापित बाजारों में सबसे मुख्य था मंडी अथवा गल्ला बाजार। नगर के प्रत्येक मोहल्ले में एक केंद्रीय गल्ला मंडी स्थापित की गई, जहां अनाज की खरीद बिक्री होती थी। मंडी से संबंधित सात अधिनियम बनाए गए। बर्नी ने इन नियमों की विस्तृत विवेचना की है। पहला अधिनियम विभिन्न अनाजों के मूल्य निर्धारण से संबंधित था। सभी अनाजों के दाम निश्चित कर दिए गए। गेहूं वन पॉइंट फाइव जितल प्रतिमन, जौ चार जितल, चना पाँच जितल, साली चावल पाँच जितल, मांस दालें पाँच जितल, मोठ तीन जितल। ये मूल्य निश्चित थे और इनमें कोई वृद्धि नहीं हुई, चाहे वर्षा हो चाहे ना हो। गल्ला मंडी में भाव की स्थिरता उस युग की अद्भुत घटना थी। दूसरे अधिनियम के अनुसार मलिक कबूल उलूग खां को गल्ला मंडी का शाहना नियुक्त किया गया। उसे विस्तृत अधिकार और सैनिक सहायता भी दी गई। गल्ला मंडी का बरीद अलाउद्दीन का एक विश्वासपात्र व्यक्ति बनाया गया। तीसरे अधिनियम के अनुसार यह आज्ञा दी गई कि दोआब की समस्त खालसा भूमि का लगान अनाज के रूप में एकत्रित कर सरकारी गोदामों में सुरक्षित रखा जाए। इन स्थानों से आधा लगान अनाज के रूप में वसूल कर गोदामों में भेजने की व्यवस्था की गई। चौथे अधिनियम के अनुसार घुमक्कड़ व्यापारियों के नेताओं पर कठोर निगरानी रखी गई। उन्हें शाहना के प्रत्यक्ष नियंत्रण में यमुना नदी के किनारे अपने परिवारों के साथ रहने को कहा गया।
ये व्यापारी नगर में इतना अधिक अनाज लाते थे जिससे सरकारी गोदाम का अनाज छूने की आवश्यकता ही नहीं पड़ती थी और अनाज सभी दुकानों में सहज ही उपलब्ध हो जाता था। अगले अधिनियम द्वारा मुनाफाखोरी का कठोरतापूर्वक दमन किया गया। अपराधियों को कठोर दंड दिए गए। छठे अधिनियम के द्वारा दोआब और दिल्ली के आसपास के प्रदेशों के समस्त लगानों की आवश्यकता ही नहीं पड़ती थी और अनाज सभी दुकानों में सहज ही उपलब्ध हो जाता था। अगले अधिनियम द्वारा मुनाफाखोरी का कठोरतापूर्वक दमन किया गया। अपराधियों को कठोर दंड दिए गए। छठे अधिनियम के द्वारा दोआब और दिल्ली के आसपास प्रदेशों के समस्त लगान अधिकारियों से यह लिखित आश्वासन लिया गया कि किसान व्यापारियों को गल्ला अपने खेतों से निश्चित नकद मूल्य पर देंगे और उसे अपने घर न ले जाएंगे। इसी प्रकार किसानों से लगान भी कठोरतापूर्वक वसूला जाएगा जिससे वे चोर बाजारी या मुनाफाखोरी नहीं कर सकेंगे। सातवें अधिनियम के द्वारा यह व्यवस्था की गई गल्ला मंडी की स्थिति की रिपोर्ट शाना बरीद और मुनहियन या मुन्ही प्रतिदिन सुल्तान को भेजेंगे। इन अधिनियमों का कड़ाई से पालन किया गया। फलतः अनाज निश्चित मूल्य पर और सुगमता से उपलब्ध हो गया। बरनी के अनुसार नगर में शायद ही कोई ऐसा मोहल्ला था जहां अनाज से भरे दो तीन सरकारी गोदाम नहीं थे। बाजार में भी अनाज उपलब्ध था। सरकारी गोदाम का अनाज आपातकालीन परिस्थिति में ही निकाला जा सकता था, जिसके वितरण के लिए राशन व्यवस्था लागू की गई। अकाल के समय प्रत्येक घर को आधा मन और संपन्न व्यक्तियों को उनकी आवश्यकता अनुसार अनाज देने की व्यवस्था की गई। इन समय में लोग बाजार से अनाज खरीद सकते थे जो सदैव उपलब्ध रहता था। सरा ए अदल अलाउद्दीन द्वारा स्थापित दूसरा बाजार सरा ए अदल अथवा न्याय का स्थान था। यहाँ बाहर से लाया गया तैयार सामान बिकता था। इस बाजार को सरकारी आर्थिक सहायता उपलब्ध थी। इस बाजार से संबंधित पांच अधिनियम बनाए गए। पहले अधिनियम के अनुसार बदायूं द्वार के निकट बाजार बनाकर उसमें दुकानें बनाई गई। नगर में बाहर से आने वाली प्रत्येक वस्तु कपड़ा, शक्कर, मेवे, जड़ी बूटियाँ, दीपक जलाने का तेल एवं अन्य वस्तुएं इसी बाजार में आनी थी। व्यापारियों के व्यक्तिगत धन से अथवा सरकारी सहायता से खरीदी गई सभी वस्तुओं को यहीं लाना था। किसी निजी मकान या बाजार में नहीं। एक टंका से लेकर दस हजार टंका मूल्य का का सामान सिर्फ यहीं बेचा जाना था। इस नियम का उल्लंघन करने वाले व्यापारी दंड का भागी बनते थे। तीसरे अधिनियम के अनुसार दिल्ली के सभी व्यापारियों को वाणिज्य मंत्रालय या दीवान ए रियासत में पंजीकृत कराने का आदेश दिया गया।
उन्हें निश्चित मात्रा में प्रत्येक वर्ष नगर में माल लाना था एवं सराय-ए-अदल में बेचना था। चौथा अधिनियम मुल्तानी व्यापारियों से संबंधित था। चूँकि उन्हें दिल्ली के व्यापारियों की तुलना में कम मुनाफा होता था, इसलिए उन्हें प्रोत्साहन देने के लिए अनेक कदम उठाए गए। उन्हें प्रति व्यापारी बीस लाख टके के अग्रिम राशि दी गई, जिससे कि वे साम्राज्य के विभिन्न भागों से सामान खरीदकर दिल्ली लाकर बेचें। इस प्रकार मुल्तानी व्यापारी शासकीय एजेंट के रूप में व्यापार करने लगे। पांचवें अधिनियम के अनुसार परवाना नवीस परमिट देने वाला अधिकारी नियुक्त किया गया। इसके अनुसार बहुमूल्य वस्त्र संपन्न व्यक्तियों को तब तक नहीं दिए जाते थे जब तक कि परमिट देने वाला अधिकारी उनकी आय के आधार पर अनुमति नहीं दे। इस व्यवस्था का उद्देश्य कालाबाजारी को रोकना था, जिससे कि कोई व्यक्ति सस्ते मूल्य पर दिल्ली में वस्त्र खरीद कर उसे बाहर महंगे मूल्य पर न बेच सके। वस्त्रों के मूल्यों की सूची देखकर यह स्पष्ट हो जाता है कि कपड़े अनाज की तुलना में महंगे थे। इस बाजार में मुल्तानी अधिकारी नियुक्त किए गए। घोड़ों, दासों और मवेशियों के बाजार। इन तीनों बाजारों के लिए चार समान अधिनियम बनाए गए थे। इनके अनुसार वस्तु के किस्म के अनुसार उसका मूल्य निश्चित किया गया। व्यापारियों और पूंजीपतियों का बहिष्कार किया गया। बिचौलियों पर कड़ी निगरानी रखी गई तथा सुल्तान सभी अधिनियमों के पालन पर स्वयं नियंत्रण रखता था। सेना में खरीदे जाने वाले घोड़ों को तीन श्रेणियों में विभक्त किया गया। इसके लिए घोड़ों के दलालों की सहायता ली गई। जिन घोड़ों का मूल्य एक सौ से एक सौ बीस टके था, उसे प्रथम श्रेणी में, अस्सी नब्बे टके वाले द्वितीय श्रेणी और साठ से सत्तर टके वाले घोड़ों को तृतीय श्रेणी में रखा गया। सेना के लिए अनुपयुक्त टट्टुओं का मूल्य दस से बीस टके निर्धारित किया गया। घोड़ों के दलालों को कठोर दंड दिए गए, जिससे कि वे घोड़ों के व्यापारियों के साथ मिलकर धोखाधड़ी न कर सकें। व्यापारियों को निश्चित मूल्य पर ही घोड़े बेचने खरीदने होते थे। सुल्तान स्वयं जांच पड़ताल करता था कि निर्धारित मूल्य पर ही घोड़े बेचे जाएं। आदेश का उल्लंघन करने वालों को कठोर दंड दिए गए। घोड़ों के ही समान दासों और मवेशियों के मूल्य भी निश्चित किए गए। उदाहरण के लिए घर में काम करने वाली दासी का मूल्य पाँच से बारह टके, सुंदर युवा दास का मूल्य बीस से तीस टके, कुशल दास की कीमत दस से पंद्रह टके इत्यादि। उत्तम नस्ल के भारवाहक मवेशी की कीमत चार से पाँच टके, दुधारू भैंस दस से बारह टका, दुधारू गाय तीन से चार टका, मोटी बकरी या भेड़ दस से चौदह जितल मूल्य निर्धारित किया गया। इन बाजारों में भी गुप्तचर बहाल किए गए जो राजकीय अधिनियमों का कड़ाई से पालन करवाते थे।
सामान्य बाजार। दीवान ए रियासत अथवा वाणिज्य मंत्रालय के नियंत्रण में सामान्य बाजार भी स्थापित किए गए। ये बाजार पूरे नगर में थे। इन बाजारों में बिकने वाली सामान्य वस्तुएं जैसे मिठाइयाँ, सब्जियाँ, रोटियाँ, कंघी, चप्पल, जूता, बर्तन, सुपारी, पान, रंग, मिट्टी के बर्तन इत्यादि के मूल्य भी निश्चित किए गए। मूल्य निर्धारण उत्पादन लागत के आधार पर हुआ। मूल्यों पर नियंत्रण रखने और उनका उल्लंघन करने वालों को दंड देने के लिए वाणिज्य मंत्री याकूब नजीर को विस्तृत अधिकार दिए गए। याकूब की कड़ाई से मूल्य वृद्धि और बेईमानी पर रोक लग गई। इसके बावजूद जो व्यापारी बेईमानी करते थे उनका पता लगा कर उन्हें कठोर दंड दिया जाता था। यहाँ तक कि कम तोलने वालों के शरीर से कम तोल के दौरान भार का मांस वाणिज्य मंत्री कटवा लेता था। इन कठोर कार्रवाइयों से मूल्य निश्चित हो गए और बेईमानी समाप्त हो गई। अलाउद्दीन का बाजार एवं मूल्य नियंत्रण इस बात को लेकर महत्वपूर्ण नहीं है कि इससे वस्तुएं सस्ती हो गई, बल्कि इस बात से है कि बाजार में वस्तुओं की कीमतें निश्चित हो गई। यद्यपि अलाउद्दीन की आर्थिक व्यवस्था उसके साथ ही समाप्त हो गई, तथापि इससे इनका महत्व कम नहीं हो जाता। इस व्यवस्था से सबसे अधिक लाभान्वित सैनिक वर्ग ही हुआ। प्रो के एस लाल के शब्दों में अलाउद्दीन ने साधारण जनता की आवश्यकताओं से ऊपर सैनिक आवश्यकताओं को रखा तथा ऐसी सुसंगठित सेना रखी जिसने देश तथा विदेश में सदैव अपने शत्रुओं को पराजित किया। अनेक विद्वानों ने अलाउद्दीन खिलजी की व्यापार और संबंधी मूल्यों नीतियों की कटु आलोचना की। उनका तर्क है कि सुल्तान का उद्देश्य केवल दिल्ली की प्रजा को ही संतुष्ट करना था, जिससे वे निरंकुश शासन के विरुद्ध आवाज़ नहीं उठा सके। दिल्ली की प्रजा के लिए सीमावर्ती लोगों का शोषण किया गया। के एस लाल के अतिरिक्त अन्य विद्वान भी मानते हैं कि अपने सुधारों द्वारा अलाउद्दीन केवल सैनिक और सामंत वर्ग को संतुष्ट रखना चाहता था। इन्हीं के आधार पर उसकी सत्ता टिकी थी। अतः इस व्यवस्था द्वारा किसान, शिल्पकार अथवा व्यापारी लाभ नहीं उठा सके और वे असंतुष्ट रहे। प्रो इरफान हबीब का भी मानना है कि इस योजना का लाभ वास्तव में सामंत और सैनिक को उठा सके। मूल्य में कमी और मजदूरी की दर में कमी का असर समाज के छोटे तबके पर पड़ा, जिनकी क्रय शक्ति अधिक थी अथवा जिनके पास संचित धन था, वे ही अलाउद्दीन की योजनाओं से लाभान्वित हो सके। अलाउद्दीन के बाद व्यापारियों का विरोध उभर कर सामने आया। इसके बावजूद यह तथ्य तो स्वीकार करना ही पड़ेगा कि मूल्य नियंत्रण की नीति अलाउद्दीन की एक विशिष्ट उपलब्धि थी। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share ज़रूर करें।